देश अब तक चैनल में आपका स्वागत है। हम आपको बता दें कि नगर परिषद का जो चुनाव है वह लगभग नज़दीक है, अप्रैल में चुनाव होने हैं और इसी के बीच में हम आज वार्ड नंबर 15 का थोड़ा सा जिक्र करेंगे कि कहाँ पर कौन डिसाइडेड फैक्टर हैं और कौन कितने वोट वहाँ पर हैं और क्या-क्या वहाँ पर कार्य हुए हैं। हम आपको बता दें कि वार्ड नंबर 15 में पिछली बार दो महिलाएं जो हैं यहाँ पर इलेक्शन लड़ रही थी, जिसमें अंजू जो है यहाँ पर पार्षद बनी थी और हमको बता दें कि अंजू विनोद राजोरा जो कि 936 वोट लेकर विजय हुई थी और उनका कंपटीशन जो है उनके जो सेकंड नंबर पर रही थी वो दीनदयाल की पुत्रवधू हैं, जो कि दीनदयाल दो बार यहाँ से एमसीबी एमसी रह चुके हैं। उनकी पुत्रवधू है सोनिया, उनको 441 वोट हासिल हुए थे और कुल मिला के जो है अंजू ने चार सौ पचानवे वोटों से विजय हासिल की थी। और बताया गया है कि अंजू कालरा के अंजू राजोरा के द्वारा जो बताया गया है कि दो करोड़ के आसपास के यहाँ पर विकास कार्य जो है वार्ड में कराए गए हैं। और बताया गया है कि इस क्षेत्र में खटिक मोहल्ला, चमारान मोहल्ला, धानक बस्ती, Punjabi colony, Kashyap colony, sector सात का कुछ एरिया इसमें आता है, द्वारका कॉलोनी और विश्वकर्मा कॉलोनी जो है इस वार्ड के अधीन आते हैं। और हम आपको बता दें कि इसमें वार्ड नंबर पंद्रह में जो कार्य जो काम विकास कार्य चल रहे थे उनमें से लगभग 35 से 40 लाख रुपए का जो है काम अभी पेंडिंग है, क्योंकि जून 2021 में इसका जो समय था नगर परिषद का जो कार्यकाल था वो समाप्त हो गया था। उसके बाद अब तक इलेक्शन नहीं हुए हैं और इसी को लेकर अब जो है चुनाव आयोग ने भी कुछ बताया था कि पिछली बार अभी कुछ दिन पहले कि अप्रैल के जो महीना है 2022 में चुनाव हो सकते हैं। और इसी को देखते हुए हमारे द्वारा जो है मुहिम शुरू की गई है। वार्ड हर वार्ड में जाकर वहाँ के बारे में जानकारी जुटाई जा रही है कि किस तरह के वहाँ पर हालात हैं और किस तरह के वहाँ पर कार्य अभी तक एमसी के द्वारा और चेयरमैन के द्वारा कराए गए हैं, उनकी समीक्षा भी की जा रही है। और हम आपको बता दें कि इस वार्ड में वार्ड नंबर पंद्रह में सत्रह सौ वोट टोटल जो वोट हैं सत्रह सौ हैं और इसमें सबसे ज़्यादा जो वोट हैं वो खटीक कम्युनिटी है, उनके हैं 500 वोट। और उसके बाद बात करें तो चमार कम्युनिटी है वो 400 और सवा चार सौ के आसपास उनकी वोट इस वार्ड नंबर 15 में है। और इसके अलावा पंजाबी कॉलोनी उसमें मिक्स है, उसमें कुम्हार भी हैं, पंजाबी भी हैं और अदर कोस्ट कास्ट भी हैं, वो साढ़े तीन सौ के आसपास वहाँ पर वोट हैं। और धानक को धानक बस्ती धानक बस्ती की बात करें तो लगभग डेढ़ सौ प्लस यहाँ पर जो वोट हैं वो धानक समाज की हैं। और इसकी बात बात करें तो कश्यप समाज की बात करें तो मात्र 35 के और 40 के बीच में मात्र वोट बताई गई हैं। और इसके अलावा सेक्टर सात जो है, सेक्टर सात का एरिया भी इस वार्ड नंबर पंद्रह में आता है और उसमें लगभग डेढ़ सौ के आसपास वोट हैं। और इसके अलावा जो विश्वकर्मा कॉलोनी है और द्वारका कॉलोनी है, इसमें भी 35 से 40 वोट मात्र इसमें बताई गई है। और हम आपको बता दें कि नगर परिषद का जो कार्य कार्यकाल है वो जून 2021 में जो है समाप्त हो गया है। और अब चुनाव आयोग के द्वारा जो है पिछले एक सप्ताह पहले जिक्र किया गया था कि जल्द ही इलेक्शन जो है हरियाणा में कराए जाएंगे और इसके बाद जो है पंचायतों के चुनाव भी कराए कराने हैं, वो भी पेंडिंग है काफ़ी समय से। और कहीं ना कहीं भाजपा के द्वारा, कांग्रेस के द्वारा, इनेलो के द्वारा, जेजेपी के द्वारा हर पार्टी जो है चुनाव में कूद कूद चुकी है और बीजेपी ने तो बाकायदा कमेटी भी बना दी गई है। क्योंकि सोनीपत ज़िले की बात करें तो सोनीपत ज़िले में तीन जगह जो का जो है चुनाव होने हैं, जिसमें गोहाना नगर परिषद है, गन्नौर नगर पालिका और जो पहली बार कुंडली के नगर पालिका है उसमें पहली बार चुनाव होने हैं, वहाँ के लिए भी जो है सभी पार्टियाँ कमर कस चुकी हैं। हम आप सभी से अपील करना चाहते हैं कि देश अब तक की जो मुहिम है इसको हम आगे सुचारू रूप से चलाएंगे। हर वार्ड का आपको लेखा जोखा आप तक भिजवाएंगे कि किस तरह की जो जातीय समीकरण है उसके बारे में भी आपसे समय समय पर बातचीत करते रहेंगे। हम आप सभी से अपील करना चाहते हैं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर व्यक्ति तक यह जो चुनाव की जो है उसको लोगों तक पहुंचे। और हमारे चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर फॉलो करें ताकि आपको नगर परिषद चुनाव को लेकर हर अपडेट आप तक पहुंच सके।